Hello Civil Engineers, मैं हूँ Sandeep Singh, Professional Estimation and Billing Engineer और आप सभी Engineers के लिए Corporate Tenor. Engineers मैं आप सभी का Reinforce Training Institute for Civil Engineers के Digital Platform पर सागत करता हूँ. और आज मैं आपके साथ discuss करूँगा कि Camber क्या होता है? Road में जो हम Camber प्रोवाइड करते हैं, वो आपका क्या होता है? Camber हम क्यों प्रोवाइड करते हैं? Camber का हम ड्रोवाइड में कैसे Analysis करते हैं? Road के जो आपको TCS दिये रहते हैं, टिपिकल क्रॉस सेक्षन, उसमें हम Camber को कैसे Analysis करते हैं? यह सारी चीज़ें आज हम अपने सेशन में डिसक्स करेंगे और जो हमारे प्रिवियस सेशन हुए थे हैं, उसमें मैंने डिसक्स किया था कि आपका Road में जो आपकी ड्रोवाइड होती हैं, उसको हम कैसे पढ़ते हैं, रोड की ड्रोवाइड को कैसे Analysis करते हैं, कौन-कौन स है, TCS को चैनेज के साथ कैसे पढ़ा जाता है, यह मेरा पहला वीडियो था, और दूसरा वीडियो हमने डिसक्स किया था कि आपका carriage बे क्या होता है, formation breath आपकी क्या होती है, toy breath क्या होती है, soldiers क्या होते है, ड्रोवाइड के थो, practical exposure के साथ मैंने आपको explain किया था, और जो ती कर रहे हैं, हमारी YouTube चनल पर जाकर देख सकते हैं, मैं आपको description में link प्रोवाइड कर दूँगा, वहाँ पर जाकर आप सभी वीडियो देख सकते हैं, यहाँ पर पूरा road का series चल रहा है, तो आपको sequence वाई सभी road की चीज़ां सीखने को मिलेंगी, और आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया, तो प्लीज आप चैनल को subscribe कर लिजे, तो आपको इसी तरह से quality content मिलेगा, तो चलिए फिर हम अपने session को start करते हैं, तो हम बात करने वाले थे camber की, camber क्या होता है basically, तो जो हम camber की बात करते हैं, तो camber क्या होता है, जो आपकी road की surface होती है, road की surface में हम transfer direction में, एक slope प्रवाइट करते हैं, जिसको हम क्या बहुते है, camber बहुते हैं, एक वार फिर से सुनिगा, जू आपकी road surface होती है, road surface की transfer direction में हम लोग एक slope प्रवाइट करते हैं, जिसको camber बोलते हैं, क्यों provide करते हैं, ताकि आपका water है, जो rainy season में, डियू अतुम को आपका क्या करते हैं एक slope में provide करते हैं इस तरह से एक slope में आपका रोड आता है जो की transfer direction में होता है उसी को हम camber बोलते हैं ताकि आपका जो पानी है प्रॉपर तरह से आपका रोड में ताकि आपका पाज में easily से निकल जाए आई होप कि अभी आपको समझ में आया होगा लेकिन इस camber को हम drawing में कैसे analysis करेंगे कि आपका camera कैसे दिया रहता है जो आप यहां पे drawing देख रहे हैं आप स्क्रीन पे एक यह drawing देख रहा हूं तो यहां पे आपको यह चीजी समझ में आएगी तो आप drawing में देखेंगे तो आपको समझ में आएगा drawing में जो आपको camera दे राख्या वो 25% दे रखा है कभी भी आपका रोड फ्लेड नहीं होता यह देखेंगे इस तरह से अगर मैं पूरा straight line खीचूं तो यह देखेंगे आपका line है लेकिन आपको ऐसा road नहीं दिख रहा होगा देख रहा है मैंने एक पूरा सीधा line खीचा हुआ लेकिन road आपका सीधा नहीं है road आपका कैसा है इस तरह से road यह देखेंगे एक slope में है यह इस तरह से आपका road है तो इसी को हम क्या बोलते है कैमबर बोलते हैं यहां देखें हम रोड की ट्रांसपर डायरेक्शन में यहां पे एक slope प्रोवाइड कर रहा है तो यह हमारा क्या है करता है कि हम किस location में रोड बना रहे हैं आपका heavy rainfall area है कि आपका light rainfall area है इसके उपर भी हमारा camber depend करता है लेकिन अभी हम अगर इस drawing के बहाँ पे बात करें तो इस drawing में जो आपको camber दे रखा है वो कितना दे रखा है 50% दे रखा है अब यह 50% किसका 50% भाई यह किसका 50% है जब मैंने अपना पहला इंट्रिव्यू दिया ता दिली बिल्ड कॉन में तो उस समय में फरेशर था मेरे से यह कुशन पूछा गया था कि camber क्या होता है तो वो तो मैंने उसको बता दिया था इंट्रिव्यूर को ल का 50% होता है मीन्स हाप आफ रोड बृट का हम 50% camber consider करते हैं पूरी रोड बृट का आपका 50% नहीं होता है हाप रोड बृट का 50% हम लोग camber consider करते हैं तो यहां पर आपको चीजें सीखने को मिलेंगी किस तरह से होती है तो अब यह प्रेक्टिकल ही कैसा होगा वह मैं को समझाऊगा कि आपका 0.5% किस तरह से होगा केमबर तो यह आपका 10 मीटर का केरिज बे रखा है अगर हम इसका केमबर निकाले तो कितना केमबर आएगा यह देखेंगे यह आपको एक इमेज दे रखा है तो इस इमेज की तुरू आपको सारी चीज़े प्रॉपर तरह से सम के लिए 10 मीटर का आपका क्या है यह केरिज बे लेकिन जो हम केमबर प्रॉइट करते हैं हाप ओफ रोड ब्रित का प्रॉइट करते हैं कभी भी 10 मीटर का केमबर नहीं निकलता है हमेजा हाप ओफ रोड ब्रित का केमबर निकलेगा तो हमारा हाप कितना हो जाएगा यह दे अब 5 मीटर का आप 0.5% निकाल सकते हैं, 5 मीटर का 0.5% निकालेंगे, तो आपका केमबर निकल के आएगा, कि कितने mm का केमबर आएगा, ठीक है न, तो निकाल सकते हैं, आप, 5 मीटर कितना होता है, 5000 mm हो जाएगा, तो इसका आप 0.5% निकाल सकते हैं, डबैट कर लिजे, तो यहां पर देखोंगे को 125 एम वेरं से जुआ कूपटीं और का वूझारнд बाव बर्टानीक glor का इस तरब्टर न वेक्स 6ap वëं से हम्योर को 125 ओ फटा देंगी तो आपको यहां से क्या कर रहा है रोड को 125 ओ फटा देंगी तो हमारा क्या बन जाएगा यह केंबर बन जाएगा यह आपका camera आया है, यह देखेंगे, Sam यह camera आपका दूसरी side भी इस तरह से चला जाएगा, और यह आपका सीधा ऐसा आएगा, यह देखेंगे, इस तरह से camera का analysis किया जाता है, जो आपका camera होता है, हाप आफ रोड ब्रित का हम लोग consider करते हैं, जितने भी percentage दिया है, उसका क्या करते हैं, हाप आफ रोड ब्रित का consider करते हैं, तो आपका 125 mm आया हुआ है, तो आप रोड से 125 mm, सेंटर लाइन से 125 mm उपर ठाके बना दीजिए, तो यह इस तरह से camera का analysis होता है, I hope कि अभी आपको camera समझ में आया हो, किस तरह से होता है, मैंने आपको बहुत यह detail में explain क्या हुआ है, कि camera क्या होता है, यह दोस्तों आपको यह video अच्छा लगा, तो please आप इसे like करिए, अपने friends के साथ share करिए, और आपने अभी तक हमारे channel को subscribe नहीं किया, तो please चैनल को subscribe कर लिजे, तो आपक यह सो मच और सी वे ना, नेस्ट वीडियो